तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे हाथ में इस तरह के एक चटनी जार है और यह चटनी जार का जो हिस्सा है वा कफी जो बोल्ट देख सकते हैं तूड चुका है कि अगज़ें और देख सकते इस तरह से जो सोकेट है यह पूरी तरह से खराब हो चुका है तब हम इसे खोलेंगे और देखते हैं इसके अंदर और क्या क्या खराबी है तो इससे खोलने के लिए में इस तरह का देख सकते हैं ती रिंच की साहता से इस तरह का एक हम गोटी रिंच लिए है और इस तरह इधर से अभी हम सलाय रिंच ले लिए है किया खुल नहीं रहा है काफी दिकत से तो अभी इस तरह से खोलेंगा आप देख सकते हैं अगर आपका भी इस तरह से रांड कर जाता है तो इस विधिक द्वारा आप भी कपलर से ब्लेड को हटा सकते हैं कि देख सकते हैं इस तरह से यह हमारा खुलने ही को है थोड़ी सी दोस्ता हमारी वीडियो थोड़ी से लंबी होगी लेकिन अगर आप अच्छी तरह से देख लिए सीख लिए तो आप जार का काम कर सकते हैं देखिए किस तरह से हम खोलते हैं इस जार को कपलर को दिखाते ह कि यह देखिए किस तरह से घुमाएं और यह हमारा खूल रहा है यह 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 देख सकते हैं तो किस तरह से करना पड़ता है काम तब हम इसे भी उसी तरह से घुमाएंगे घड़ी की सुई की दिशा में यह देखिए तो हमारा यह खुल चुका डिला हो चुका अब देख सकते हैं अब हम इस तरह से खुल लेंगे खुलने के बाद अभी क्या हुआ इसमें मैं आपको दिखाता हूँ इसमें वासर है ही नहीं दोस्तों यह देख सकते हैं पूरतर से जाम हो चुका है तो अभी हम इसे इस तरह के जुगार से ठोकेंगे और इसे निकालेंगे आइसा देख सकते हैं किस तरह से हम इसे ठोके निकाल लिए यह देख सकते इसका जो बोल्ट है हुआ जिस बोल्ट नट नट तो टूर चुका है अज़सुक है घांट यह भी मार खा चुका आप देख सकते हैं है यह सौप्ट है के और ब्लेड अब यह सब तो सही है मिचे अन्थ है इसका जो नट है से खोलेंगे या यह थोड़ nieuwe टाइट हो जाता है लेकिन हम इस से मृष्व наша मैस खोलें तो इस तरह से कूल सकते हैं और इस तरह काम करने के लिए आप थोड़ा सा कपड़े का परियोग करेंगे नहीं तो हाथ आपको जख्मी हो सकता है तब हम उसे साइड कर देख सकते हैं यह पूरी तरह से मार भी खा चुका है इसके घाट खतम हो चुका है तो हमें दूसरा सोकेट बदल नहीं पड़ेगा तभी हमारे यह काम सक्सेस होगा देख सकते हैं इस तरह से यह किसी कीमत में नहीं लगेगा यह पूरी तरह से सिलिप कर रहा देख सकते हैं अब तो बोल्ट जो इसका जो नट है तो तूटी गया है तो इसे हम नहीं डालेंगे हम कुछ नया डालेंगे तो इस तरह का देख सकते हैं हमारे पास इस तरह का नया शोकेट है तो अब इसे हम खोलते हैं फटाफट देख सकते हैं किस तरह से वासर है प्लास्टिक वासर इस्टील के वासर और यह जो नट जो है वह पीतल को होते दोस्तों तो हम इसे फीट करेंगे फटा फट इस चट्नी जार के डब्बे पे तो देखिए कैसे भी हम फीट करते हैं यह इसे महटा देंगे कि पुराना हो चुका है और यहां भी हम फीट करेंगे इसे फीट करने के लिए तो जो मार खा गया था उसे हम हटा देंगे और यह नया उला जो सौप्ट है इसे डालेंगे समान साइज का है दोनों सबसे पहले हम ब्लेड को कस लेते हैं इस तरह के नट से गरी तरह से कसेंगे ताकि गराहक से हम सिकायत करना करना पड़े हो फूर इतरह से टाइट करेंगे अगर आप इस तरह के वीडियो आराम से देख लेंगे तो आप अच्छी तरह से जान जाएंगे जार कट ऊ About और इसे भी हम डाल देंगे सबसे पहले वासर डालेंगे प्लास्टिक वासर फिर श्टील के वासर ताकि हमारा यह लीकेज ना हो अब इस नट को हम कस देंगे जो और से कसेंगे पूरी तरह कसेंगे इतना कसेंगे कि सिलिप हो जाए लेकिन सिलिप होता नहीं है दोस्तों यह जो नट कहीं खुबी है इस तरह करींच ले लिए हैं देख सकते हैं और यह हमारा कसा रहा है और कसने के बाद अभी इसमें हम जो हमारा रेती गोल रेती होता है उसे घाट को ठीक करेंगे इस तरह काम अभी हम आपको करके दिखा रहे हैं अब हमारे चैनल पर नहीं है दोस्तों फटाबर चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और दोस्तों यारों पर शेयर करें अब हम इस तरह के ब्लेड को डालेंगे इस तरह डाल है तो देख सकते हैं जाम जा रहा है किसे भी हम गोल रेती की सहता से थोड़े से इसे हम फ्रेज करेंगे देख सकती इस तरह के गोल रहती होता है तो इस तरह से फ्रेश करने के बाद अंदर बाहर दोने तरफ से करेंगे अब बहुत ज्यादा फ्रेश नहीं करेंगे यह तो हमारा जो बूस है वह पूरी तरह से खराब हो जाएगा तो बीना मतलब के फिर हो जाएगा फिर हमें नया बूश्ट डालने की आसकता पड़ेगी इतना हम इसे फ्री करेंगे जिससे हमारा जो सॉप्ट है वह आसानी से काम करें तो इस तरह के बारिकी-बारिकी काम करके आप अपना जार स्वेम से बना सकते हैं आपको मार्कर जाने का सकता नहीं पड़ सकती है देख सकते हैं हमारा लभव लभव प्री हो चुका अब इसमें एक वासर डाल देते हैं इस तरह से वासर को मिला कर देखेंगे वासर डालने के बाद हमारा इस तरह से काफी सुंदर रन्निंग होरा देख सकते हैं यह देख सकते हैं तुस तरह जार को हम हम अच्छी तरह से मरमत कर सकते हैं यह देख सकते हैं इस तरह वासर को भी हम कफी सुन्दर से डाल दे रुष्टील वासर डाल दे अब कपलर को हम कस देंगे जैसे हमने खोला था उसी टैप से कपलर को कसेंगे इस तरह का हमारा वीडियो दखने कर दोस्तों आप लोग का बहुत बहुत धन्य बाद काफी सुन्दर बार कर रहा है लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब करें